मैंनपुरी में वोटिंग से पहले गरम हो गया माहौल शुपाल के करीबी को उठा ले गई पुलिस शुपाल सिंग यादब धरने पर बैठने की तैयारी में नेताओं में हंगामा शुपाल सिंग यादब के पीछे भी पड़ी पुलिस लगा दिया बड़ा आरो मैंनपुरी लोकसबा उप्चुनाओं के लिए मतदान से पहले सपा ने जो डर जताया था वही अब दिखाई भी देने लगा है सपा नेताओं पर पुलिस का पहरा तेज हो गया है यहां तक कि शिवपाल के एक करीबी को पुलिस उठा ले गई ताखा बलाग प्रमुक के पती और शिवपाल संग यादब के करीबी धुरूब यादब उर्फ चीनी को पुलिस ने उनके आवास से गिरफतार कर लिया जिसके बाद समर्तकों ने हंगामा काट दिया जानकारी मिलते ही शिवपाल संग यादब भी भड़क गए धरना प्रदर्शन करने की चेतावनी दे दी और भर्थना रबाना हो गए शिवपाल के आने की सूचना पर पुलिस चीनी यादब को आनन फानन में उनके आवास पर छोड़ गई सपा प्रमुक अकलेश आदब ने भी धरुफ के घर पर पुलिस की कारवाई का विरोध जताया है ताखा ब्लॉक प्रमुक के पती और विधायक प्रत्निती धरुबयादव उर्फचीनी ने बताया मैं कमरे में चेंज करने आया था तब ही घर के बाहर पुलिस पहुच गई गेट पर तैनात युवग ने पुलिस को आने का कारल पूछा तो उन्होंने अबर्दता कर दी उसने गेट नहीं खोला तो बाउंडरी कूद कर पुलिस वाले घर में घुसाए इसके बाद एसीपी ने मेरे हाथ पकले बोले बहुत सक्री हो मुझे पकड़कर भरतना थाने ले गए धुब के मुताबिक पुलिस मेरे घर पर ऐसे घुसी जैसे मैं कोई क्रिमिनल हूँ एक सुसाथ सोले में मैंने जमानत ले रखी है नियमित तारीक पर थाने जाता हूँ उसके बावजूद पुलिस को ऐसा क्रत्य कानून का उलंगन है प्रगतसील समाजवादी पार्टी के प्रमुक शिवपाल सिंग आदब धुरुब्यादब के आवास पर भी पहुँच गए वहाँ उन्होंने कहा कि हमारे घर और आफिस में निजी जगों पर ड्रोन से निगरानी करवाई जा रही है प्रशासन लगाता है ड्रोन के जरिये मेरी निजीता का उलंगन कर रहा है अगर प्रशासन का ही रवया रहा तो प्रशासन के खिलाफ हम धरना भी देंगे कारकरताओं का उत्पिर नहीं रुका तो आज ही DM इटावा और SSP इटावा के ऑफिस का घेराव कर देंगे शिपपाल ने ये भी कहा हमने अपने कारकरताओं से कह दिया है कल सुबह सीधे 7 बजे पोलिंग स्टेशन पर लंबी लाइनों के साथ मिले चुनाव डिंपल यादब जीत रही है पुलिस ने ब्लॉक प्रमुक के प्रती को घर से उठाया है जबके 176 में जमानत कराने के बाद भी पुलिस ने हिरासत में लेने की गलती की है ये सरासर कानुन का उलंगन है दो दिन पूर्वी बारत निर्वाचन आयोग ने इटावा में प्री एसपी के द्वारा चुनाव से पूर्व चार थानेदारों को लंबी छुट्टी स्वीक्रत की थी जिसके बाद सपा के प्रमुक महासचिब प्रफिसर राम गोपाल यादब ने पुलिस प्रसासन की कारवाही पर सवाल उठाई थे और आयोग से शिकायत भी की थी अवकास पर भेज़े के थानेदारों में से भरतना के भी एक थानेदार थे जो इस समय मेडिकल अवकास पर है ब्यूरो रिपोर्ट मीडिया हल चल अवकास पर चल